सबसे पहले बात करते हैं हम Ketonic hydrolysis की। Ketonic hydrolysis में क्या होगा, जैसे हमने पीछे अभी एल्काइलेशन करके जो मोनो एल्काइल एसिटोएसिटिक एस्टर बनाया था, पिछले में हमने देखा था, उस पे जब हम बेस की रिएक्शन करवाते हैं, जैसे कि Ketonic hydrolysis में पहले ही बताया डाइल्यूट बेस लेते हैं, तो डाइल्यूट बेस लेते हैं और यहाँ पे हमारे पास क्या है, दो कार्बोनिल ग्रुप है, एक ये और एक ये वाला, ये वाला सी डबल बॉन्ड ओ और सी डबल बॉन्ड ओ। लेकिन क्योंकि बेस डाइल्यूट है, मतलब थोड़ी सी बेस है, तो सिर्फ वो जो ज्यादा इन दोनों में से रिएक्टिव है वो ये वाला होता है, तो इस पे ही एक्ट कर पाती है, ठीक है ना। ठीक है, रिएक्टिव होने का मतलब है कि यहाँ पे कार्बन पे है बहुत ज्यादा पॉजिटिव होता है, क्योंकि इधर भी ऑक्सीजन है, इधर भी ऑक्सीजन है, ठीक है, तो दोनों उसके इलेक्ट्रॉन को खींच रहे हैं, तो कार्बन पे बहुत पॉजिटिव होता है। तो जो ओ एच नेगेटिव है वो हमारा नेगेटिव है, तो नेगेटिव अटैक करेगा पॉजिटिव पे, ठीक है, और ये बॉन्ड पेयर शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जब इसका अटैक होगा तो ये वाला कार्बन जो है इसके साथ ओ एच जुड़ जाएगा, ये लिखा है मैंने कार्बन ओ एच, ठीक है। ऊपर जो ये ऑक्सीजन है इसके ऊपर नेगेटिव आया था, है ना, क्योंकि बॉन्ड पेयर ऊपर शिफ्ट हो गए, तो इस नेगेटिव के साथ जुड़ जाएगा हमारा ये वाला पॉजिटिव, ठीक है, और साथ में ये तो था ही ओ सी टू एच फाइव, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ये नेगेटिव नीचे आएगा इधर सी डबल बॉन्ड ओ बन जाएगा, क्योंकि न्यूट्रल होने की कोशिश करेगा, तो या तो ये निकल सकता है या तो ये निकल सकता है। अगर ये निकल गया तो फिर से यही बन जाएगा, और अगर ये निकल गया तो हमारा क्या है, ये वाला प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। ये निकल गया तो ये बन गया C two H five O negative, इसको एच पॉजिटिव मिल जाएगा तो ये हमारा बन जाएगा इथेनॉल, मतलब यहाँ पे हमारा एक प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं तो ये बना ओ नेगेटिव एच पॉजिटिव, ठीक है। तो एक बात हमेशा याद रखना, जब भी बेस हो तुम्हारे सोल्यूशन में और एक एसिड बनाओ, जैसे ये एसिड बना है सी ओ एच, ठीक है, तो वो हमेशा वो एसिड नहीं रहता, वो बेस के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट बना देता है। तो ये भी क्या करेगा, बेस के साथ रिएक्ट करेगा, यानी कि के ओ एच का, तो ये एच पॉजिटिव रिप्लेस हो जाता है के पॉजिटिव से। तो ये हमारा एसिड था, ये कन्वर्ट हो जाता है सॉल्ट में। ये हमेशा होता है जब भी एसिड और बेस प्रेजेंस हो, प्रेजेंट हो तुम्हारे रिएक्शन मिक्सचर में, तो वहां पे एक सॉल्ट जनरेट हो जाता है, ठीक है। अब इस सॉल्ट को न्यूट्रल कैसे किया जाए, तो हम क्या करेंगे, इस बेस को कंज्यूम कर लेंगे, मतलब के पॉजिटिव यहाँ से हटना चाहिए। वो हटाने का क्या तरीका है, तुम कोई एसिड डाल दो, एसिड तुमने डाल दिया, वो बेस के साथ रिएक्ट कर जाएगा, एच सी एल बेस के साथ रिएक्ट कर जाएगा, के सी एल बना देगा, और जो ये एच पॉजिटिव है ये यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो तुम्हारा फिर से क्या होगा, एसिड जो है वो जनरेट हो जाएगा, ठीक है। और अब ये वापस इसमें कन्वर्ट नहीं होगा क्योंकि ये बेस जो है वो एसिड ने खत्म कर दी, इस एसिड ने, ठीक है। इसको बोलते हैं मोनो एल्काइल एसिटो एसिटिक एसिड, ठीक है।
ओके, अब ये जो है ये है beta keto acid. Beta keto acid का क्या मतलब है, ये हमारा हो गया फंक्शनल ग्रुप, इसके साथ ये आ गया अल्फा, और ये वाला जो है ये हमारा आ गया बीटा। यानी कि ये ऐसा एसिड है जिसके बीटा पोजीशन पे कार्बोनिल ग्रुप है, जिसे हम कीटो ग्रुप कहते हैं, ठीक है, C double bond O group. तो ऐसे एसिड जो होते हैं वो हमेशा अनस्टेबल होते हैं, ठीक है। कैसे एसिड्स? जिन एसिड के बीटा पोजीशन पे कीटो ग्रुप हो वो हमेशा अनस्टेबल होते हैं। तो इसलिए क्या होते हैं, वो अनस्टेबल हो जाते हैं, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड को एकदम से छोड़ देते हैं, लिबरेट कर देते हैं। ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये निकल जाएगी, ठीक है, तो इसको माइनस कर दो। अगर ये निकल गई तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल गई, तो यहाँ क्या हो जाए, C H three C O C H R, और क्योंकि ये कट गया तो इधर क्या बच गया, एच बच गया, तो C H three C O C H two R. तो इस तरह से हमारी ये कीटोन जो है बन गई। अब ये एसीटोन में सब्स्टिट्यूशन है तो इसलिए इसको हम बोलते हैं मोनो सब्स्टिट्यूटेड एसीटोन।